हेलो फ्रेंड्स, पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि php में आइडेंटिफायर्स क्या-क्या होते हैं और मैंने आपको एग्जांपल दिया था आइडेंटिफायर्स में वेरिएबल का। php में जो वेरिएबल्स हैं या फंक्शन नेम है या कांस्टेंट का नेम है या क्लास का नेम है, हम इन्हें बोलते हैं आइडेंटिफायर्स। तो आज हमें ये देखना है कि आइडेंटिफायर्स बनाने के रूल्स क्या होते हैं, रूल्स क्या होते हैं और कन्वेंशन क्या होता है, ये हमें देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। और टॉपिक नेम होगा हमारा आज का rules for, rules for creating identifiers in PHP। तो पहले ध्यान देना है कि आइडेंटिफायर्स क्या क्या होते हैं। जैसे कि मैंने बता रखा है पिछले क्लास में, वेरिएबल का नेम भी आइडेंटिफायर होगा, क्लास नेम भी आपका आइडेंटिफायर है, या बोल सकते हैं फंक्शन नेम, ये भी आपका आइडेंटिफायर ही होते हैं। उसके बाद है कांस्टेंट नेम, हम इन्हें बोलते हैं आइडेंटिफायर। अब इसमें देखना है कि इनका रूल्स क्या क्या होता है। तो देखो यहाँ पे पहला रूल क्या होता है, ये सिर्फ php के लिए नहीं है, दुनिया का कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, ये रूल जो है लगभग सेम होते हैं, लगभग, पूरा नहीं लगभग। तो पहला रूल क्या होता है, an identifier name name can not start with numbers. ध्यान देना, कोई भी आइडेंटिफायर हो, वो चाहे आपका वेरिएबल हो या क्लास हो या फंक्शन हो या कांस्टेंट हो, इनका नेम नंबर से स्टार्ट नहीं होता है। एग्जाम्पल, अगर मैं आप ले रहा हूं एक वेरिएबल लाइक, डॉलर सिंबल लिया वन नेम और नेम दे दिया यहाँ पे, uh, X Y Z anything, uh, like this. यहाँ पे देखो ये नेम गलत हो गया, क्योंकि रूल क्या कहते हैं कि कोई भी आइडेंटिफायर वो नंबर से स्टार्ट नहीं होगा। मैंने आप क्या रखा हुआ है, डॉलर सिंबल के बाद मैंने लिया यहाँ पे वन जो कि नंबर है, तो गलत हो गया। ये आपको क्या देगा, एरर दे देगा। सेम अगर मैं बना रहा हूँ कोई फंक्शन, फंक्शन जो है php में आप आगे देखोगे, अभी बस मैं आप ले रहा हूँ एग्जाम्पल, लाइक मैंने फंक्शन लिया Function five sum five sum. तो ये ध्यान देना है, फ़ंक्शन का नेम दिया है मैंने सम, सम से पहले क्या लिखा हुआ है फाइव, क्योंकि फ़ंक्शन भी php में आइडेंटिफायर है तो फ़ंक्शन का नेम भी नंबर से स्टार्ट नहीं होगा, ये कोड भी आपका दे देगा एरर। अब थोड़ा सा ध्यान देना है php में फ़ंक्शन किस तरह बनाते हैं। हम लेते हैं फ़ंक्शन कीवर्ड, उसके बाद फ़ंक्शन का नेम। हालाँकि ये टॉपिक आपका आगे आएगा जो अच्छी समझ में आएगा, बस अभी ध्यान देना है कि फ़ंक्शन के नेम नंबर से स्टार्ट नहीं होता, क्योंकि फ़ंक्शन भी क्या आपका आइडेंटिफायर है। अब अगर मैंने यहाँ पर ले लिया कोई constant like C O N S T, C O N S T जो है एक php में कीवर्ड होता है जिसके हेल्प से हम कांस्टेंट क्रिएट करते हैं, ठीक है। और मैंने यहाँ पे लिया कांस्टेंट के नेम फाइव और name equals to A B C. तो ध्यान देना आप, जो कांस्टेंट का नेम है मैंने नेम ही रखा हुआ है और यहाँ पे फाइव है, ये भी आपका क्या देगा, गलत देगा, क्योंकि नंबर यहाँ पर रखा हुआ। इसी तरह अगर आप कोई क्लास ले रहे हो या ऑब्जेक्ट ले रहे हो, उनका भी नेम नंबर से स्टार्ट नहीं होगा। अभी इसको एग्जांपल से करके देखते हैं हम, पहले देखते हैं रूल क्या क्या है। तो पहला रूल क्या है, कोई भी आइडेंटिफायर हो दुनिया में नंबर से स्टार्ट नहीं होगा। हाँ, नंबर आप बाद में कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। नंबर आप बीच में रख लो, जैसे यहाँ पर रख दिया मैंने और नेम फाइव कर दिया फाइव, और दिस इज करेक्ट, करेक्ट, और पुट नंबर इनसाइड मिडिल, ये भी आपका करेक्ट है, लेकिन नंबर पहले नहीं होगा। उसके बाद देखना है second rule, allowed characters in identifiers are, मतलब आइडेंटिफायर्स में क्या क्या कैरेक्टर्स अलाउड है उसका मैं लिस्ट दिखा रहा हूं। तो अलाउड है आपका ए टू जेड, पूरा स्मॉल में हो सकता है आपका, या हम ये कह सकते हैं ए टू जेड आपका पूरा कैपिटल हो सकता है। थर्ड आपका होगा जीरो टू नाइन नंबर भी हो सकता है, लेकिन नंबर पहले नहीं होगा। अब जो स्पेशल कैरेक्टर है जो अलाउ है php के आइडेंटिफायर में, वो है सिर्फ अंडरस्कोर। लाइक अगर मैंने आपके लिए अंडरस्कोर, तो हम अंडरस्कोर को भी आइडेंटिफायर नेम में लगा सकते हैं, अंडरस्कोर। अब देखो इसे बोलते हैं हम लोग स्पेशल कैरेक्टर्स बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं? स्पेशल कैरेक्टर। स्पेशल में आपका डॉट होता है, क्वेश्चन मार्क होता है, हैश होता है। तो बस अगर आइडेंटिफायर में कुछ अलाउ है php में तो क्या है? अंडरस्कोर। अंडरस्कोर पहले भी हो सकता है, मिडिल में हो सकता है या बाद में भी हो सकता है। तो ये ध्यान देने वाली बात है कि इतने कैरेक्टर्स जो है आपके आइडेंटिफायर में अलाउ होगा, वो चाहे कोई भी आइडेंटिफायर हो, वेरिएबल, फंक्शन, कांस्टेंट या क्लास। अब इसके बाद थोड़ा सा इनका हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए आ, वही पुराना एग्जाम्पल, सी ड्राइव में जैम्प में गए, S T docs web app eight, और यहाँ से मैंने ओपन कर लिया index dot P H P file, ठीक है। तो इसमें हमें बनाना है आइडेंटिफायर। लाइक अगर मैंने आप लिया कोई identifier dollar symbol, sorry dollar symbol five num one equals to six and uh, second variable four point five num two equals to eight and uh, take a third variable like sum equals to uh, dollar five num one dollar four point five num two। तो यहाँ से आप ध्यान दोगे कि ये प्रोग्राम दिख रहा है एकदम से साफ साफ कि एक गलत है, एरर देना ही देना है, क्योंकि जो ये दिख रहा है नम वन इससे पहले फाइव रखा हुआ है और फाइव हम रख नहीं सकते हैं क्योंकि कोई भी आइडेंटिफायर नंबर से स्टार्ट नहीं होगा। तो पहला एरर दिख रहा है यहाँ पे मिल जाएगा आपको। दूसरा कहाँ मिलेगा? दूसरा आपको मिल जाएगा फोर पॉइंट फाइव, क्योंकि पॉइंट भी जो है आइडेंटिफायर नेम में अलाउड है नहीं। पॉइंट हमारा स्पेशल कैरेक्टर है और स्पेशल में सिर्फ क्या आपका अंडरस्कोर है। तो प्रॉब्लम तो यहाँ पे कई सारा है, पहला के नंबर है, दूसरा यहाँ पे डॉट है, ये भी आपके एरर देगा। उसके बाद सम किया है तो यहाँ पे एरर तो आना ही आना ही है। तो चलिए रन करा के देख लेते हैं। तो आ, मैंने अपाचे स्टार्ट कर दिया है। Open any browser like open Chrome, इसमें देना आपको लोकल होस्ट, वेबसाइट नेम है मेरा web app, web app eight enter. तो वो देखो यहाँ पे दे दिया problem, parse error, syntax error, unexpected five, जो आपको दिख रहा है एकदम से ये वाली प्रॉब्लम है। तो हम यहाँ पे नंबर नहीं लिख सकते हैं और ना ही यहाँ पे नंबर लिख सकते हैं।
इसके बाद ये हटा दिया, अब जो है आपका एग्जाम्पल करेक्ट है, ये आ गया आपका फोर्टीन। तो उम्मीद है कि आपको ये जो है, आ, रूल्स जो है समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम बात करते हैं नेमिंग कन्वेंशन। तो कन्वेंशन क्या होता है, देखो यहाँ पे रूल्स फॉलो करना जरूरी है, कन्वेंशन ऑप्शनल है कि हम किस तरह अपने वेरिएबल का नेम देते हैं। लेकिन एक अच्छे प्रोग्रामर की पहचान क्या होती है कि अगर प्रोग्रामर बहुत ही अच्छे से प्रोग्रामिंग करता है, बहुत ही अच्छी नॉलेज है, तो कन्वेंशन पे ध्यान देता है। एग्जाम्पल में नेमिंग कन्वेंशन में क्या होता है कि सपोज यहाँ पे मैंने वेरिएबल रखा हुआ है, वेरिएबल नम वन नम टू, तो यहाँ पे क्या लग रहा है कि नम वन से कोई भी अगर प्रोग्रामर समझ जाएगा कि लग रहा है नंबर वन की बात हो रही है, नम टू यहाँ पे नंबर टू है। अगर यहाँ पे मैंने कर दिया ए और नम टू को कर दिया मैंने बी, तो प्रोग्राम में भी आपका सही है गलत नहीं है, ये भी आपका आउटपुट देगा। तो ये भी सही है आपका, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, थोड़ा सा समझने में ए और बी क्या चीज है थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है कि भाई ए और बी का मतलब क्या होता है। लेकिन अगर मैंने कर दिया नंबर वन नंबर टू, तो इससे क्लियर होता है कि नंबर की बात हो रही है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि कोई भी आप वेरिएबल का नेम रखो, नेम आप ऐसा रखो जिससे कुछ सेंस निकले, कुछ मीनिंग निकले। एग्जाम्पल में अगर बात किया जाए कि, आ, कोई पर्सन है, आ, वो अपने किड्स, अपने बच्चों का नाम क्या रखना चाहता है वो उसके ऊपर है। अगर उसने अपने बच्चे का नाम रख दिया कैट या डॉग, तो भाई उसकी मर्जी है क्या रखना चाहता है। लेकिन कैट और डॉग बच्चे को ना, नाम देना ये सही नहीं माना जाएगा। सेम आपका प्रोग्रामिंग में कि अगर यहाँ पे ए और बी है तो चलो ठीक है, लेकिन इससे कोई सेंस नहीं निकल रहा है, इसलिए बेटर क्या होता है कि आप इसका मीनिंगफुल नेम रखो। तो ये आपका होता है कन्वेंशन में, जो फॉलो करना मस्ट नहीं है। अब देखते हैं कि वेरिएबल के लिए क्या-क्या कन्वेंशन हो सकते हैं, किस तरह बनाते हैं। कन्वेंशन फॉर वेरिएबल नेम। अब देखो वेरिएबल के नेम आप किस तरह रख सकते हो। पहला तरीका आपका है वेरिएबल के नेम आप स्मॉल लेटर में रख लो, लाइक हमने लिया यहाँ पे एज, ये आपका तरीका सही है। या मैंने ले लिया वेरिएबल नेम नेम और नेम में दे दिया मैंने एक्स वाई जेड कुछ भी। तो देखो वेरिएबल नेम में क्या होता है कि या तो वेरिएबल को आप पूरा स्मॉल में बनाओ जो कि स्टैंडर्ड है, जैसे यहाँ पे एज भी आपका स्मॉल में है और नेम भी आपका स्मॉल में है। तो हमेशा बोलते हैं वेरिएबल Variable name in lower case. दूसरा होता तरीका आपका वेरिएबल बनाने का, दूसरा हो सकता है आपका क्या, variable name in camelcase. देखो camelcase का मतलब क्या होता है, छोटा बड़ा छोटा बड़ा। कैमल मतलब ऊँट से होता है। तो आप क्या देखते हो, जो ऊँट का जो उसका कुबड़ होता है उससे पहले थोड़ा सा दबा होता है उसके गर्दन की तरफ, झुका होता है फिर ऊपर उठ जाता है, हम इसे बोलते हैं camelcase. एग्जाम्पल में कि मैंने आप लिया वेरिएबल माई एज, ये रख दिया मैंने लाइक का फोर्टी। ये क्या दिख रहा है यहाँ पे, देखो ये दिख रहा है माई एज में टोटल इसमें दो वर्ड है, पहला आपका क्या है एम वाई और दूसरा क्या है एज। तो एक camelcase क्या कहता है, जो पहला वर्ड होगा स्मॉल में होगा और जो दूसरा वर्ड जुड़ रहा है उसका पहला लेटर कैपिटल में होगा, तो हम इसे बोलते हैं camelcase बोलते हैं, स्मॉल एंड ए कैपिटल। तो हम इसे camelcase में भी बना सकते हैं वेरिएबल के नेम, ये भी एक स्टैंडर्ड माना जाता है। और थर्ड आपका क्या होता है, snakecase. Snake case, snakecase का मतलब क्या होता है, सांप। सांप मतलब इस तरह बनाओगे आप, इसमें माई अंडरस्कोर एज। तो इसमें ध्यान देना है कि जो दो वर्ड रखा हुआ है, एक माई है और दूसरा एज है, ये दोनों कनेक्ट है अंडरस्कोर से, और अंडरस्कोर ही एक ऐसा स्पेशल कैरेक्टर है जो आइडेंटिफायर नेम में अलाउ है, अदरवाइज कोई भी स्पेशल कैरेक्टर इसमें अलाउ नहीं है। तो हम इसे बोलते हैं snakecase. अगर इसमें कोई एक और वर्ड है जोड़ना है तो अंडरस्कोर लगा दो। आपका अगला होता है वेरिएबल नेम का convention, variable name in pascalcase. Pascalcase का मतलब क्या होता है, एम वाई ए जी। इसमें पास्कल का मतलब क्या होता है कि पास्कल भी आपका देखा जाए तो कैमल के जैसा ही है, लेकिन इसमें जो दिख रहे हैं एम वाई, एम वाई का जो है एम कैपिटल में है और एच का ए कैपिटल में है, हम इसे बोलते हैं pascalcase. तो हम इतने केस में बना सकते हैं वेरिएबल नेम। लेकिन जो स्टैंडर्ड है आपका क्या फॉलो करोगे, स्मॉल में या आप फॉलो करो माई एज जो camelcase या snakecase. ये जो केस दिख रहा है pascalcase, ये ज्यादातर क्लास बनाने के लिए करते हैं, ये क्लास के लिए ज्यादा यूज होता है। तो हो गया वेरिएबल का कन्वेंशन।
तो इतने सारे मतलब केस बने होते हैं जिसे आप वेरिएबल के कन्वेंशन दे सकते हो। सेम यही रूल फॉलो करना आपको फ़ंक्शन के लिए और क्लास के लिए। कांस्टेंट का जो कन्वेंशन होता है वो ये होता है कि कांस्टेंट कंप्लीटली अपर केस में होते हैं। तो उम्मीद है कि ये आपको क्लास समझ में आ गया होगा। अभी मैंने सिर्फ़ कन्वेंशन दिया है वेरिएबल पे, लेकिन एक कन्वेंशन आपको याद किए रखना है फ़ंक्शन और क्लास में भी। अभी मैंने फ़ंक्शन क्लास आपको नहीं बताया है, इसलिए मैं उसका कन्वेंशन अभी नहीं बताऊँगा, लेकिन यही पूरा रहेगा कंप्लीट। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको क्लास समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी इस क्लास में दिक्कत है, इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, मैं कोशिश करूँगा कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अब अगली क्लास में देखा जाएगा कुछ PHP का न्यू टॉपिक। तब तक के लिए दोस्तों thank you and bye bye.